हेलो बच्चों कैसे हैं आप सब बढ़िया तो आज मैं बात करूंगी जेंगा यानि श्रिम्प के बारे में जेंगा दुमिया भर की महासाग्रों में पाई जाती है इसलिए कुछ लोग इसको मचली कहते हैं लेकिन जेंगा मचली नहीं है इसकी करीब 2,000 प्रजादियां विश्वभर में पाई जाती हैं इसका शरीर दो भागों में बटा हुआ है सर और धर्ड जिसके साथ पेट भी होता है जेंगा का शरीर पतला और लंबा होता है जिसका उपरी कवज खोल की तरह सत्त होता है इस स सम्सान खोल को कैराप्यस कहते हैं इसके सर पर एंटीना भी होते हैं जिसकी मदद से आस्फाल्ट के वाथ अपरें दू हैसके 10 पेल होते हैं जिनमें से 6 छी का इस्त Amt चलने के लिए होता है और 4 विस्तमाल पूजन को पकड़ कर खाने में होता है मचली के तरह यही जहिए के पास भी गल्फड़े होते हैं जिनकी मदद से में पानी से अक्सिजन लेकर सांस लेते हैं यह सफेद पीला लाल गुलावी इत्यादी रंगों में मिलता है इसका प्रजाती के अनुसार होता है जींगा मचली मासा हारी और शाका हारी दुन प्रकार का हूजन करती है अश्मानमेर नेदारे तम दम दं दम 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 दमक रहे हैं कितने सुदर कितने प्यारी है कभी बादलों में छुच जाते हैं ताका जाती करते तारे चंदामामा के संभी कर खेले आंख में चौनी तारे हमको अपने पास बुलाते तिम तिम करते तारे सूरज दादा के आते ही छू मंदर हो जाते तारे चम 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 चमक रहे हैं आसमान में ने तारे तम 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 तमक रहे हैं कितने सुदर कितने प्यारे हैं कभी बादलों में छु ते तारे सूरज दादा के आते ही छूमंदर हो जाते तारे आए सम मिलकर दुबारा काते हैं चम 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 रहे हैं आसमान में ने तारे तम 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 रहे हैं कितने सुदर कितने प्यारे हैं कभी बादलों में छुप जाते हैं ताका जागी कर ते ले आंख में चौनी तारे हमको अपने पास बुलाते टिम टिम करते तारे सूरज दान्दा के आते ही छू मंदल हो जाते तारे लाइक और शेयर बटन दबाएं और यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार आईएं तो सब्सक्राइब बटन दबाना भी ना भूलें ठीक है बाई